दर्शक मित्रो पौरबंदर के नांजी कालिदास महता के बारे में यह वीडियो आप गुजराती और हिंदी दोनों भासा में देख सकते हो और सुन सकते हो नांजी कालिदास महता का जीवन देखते हुए कहा जा सकता है कि मनुष्य की नियती होती है और यदि वह कर्म करने के लिए वापस नहीं रहते तो वह दुनिया पर राज कर सकता है महान व्यवसाई, दानेश्वरी, कर्मयोगी, वैश्णव धर्मी और आरिय समाजी इस व्यक्ती ने अफ्रीका के कई दोसों और बुरायों के खिलाफ लड़ने की पूरी कोशिश की और एक निर्विवाद व्यपारी और बाद में एक महान व्यवसाई बन गए दूसरे सब्दों में नांजी कालिदास का जीवन का वर्णन करने के लिए कहा जाता है कि वह एक विशाल और तुफानी जीवन के स्वामी थे उन्होंने दो महाद्वीपों में व्यापार और उध्योग जगत में चार चांद लगा दिये भले किसी को विश्वास न हो कि जिस व्यक्ति ने सिर्फ चार कक्षा तक पढ़ाई की थी फिर भी इतनी बड़ी प्रसीदी और नाम और धन अरजीत किया था ये कोई सायद नहीं बानता लेकिन हा यह एक परम सत्य है नांजी कालिदास महता के पुर्वज रावल के पास छोटा सा गोराना नामक गाउं था वहां रहते थे और व्यापार और उधार से जूड़े रहे थे लोहना साखा में पिता कालिदास और जमनाबाई के घर में उनका जन्म हुआ था उनकी मूल सरनेम बदियानी थी लेकिन व्याउसाई महता का करते इसलिए महता के नाम से जाना जाने लगे उनको दो भाई और एक बहन थी व्याउसाई के लिए ज्यादा पठाई नहीं की वह व्यापार में सामील हो गए और तेरा साल की उम्र में वे विदेश चले गए जहां उन्हें युगांडा में कोटन किंग, सुगर किंग और अफरीका के महाराजा के रूप में जाना जाता है 1900 में जब वे अफरीका गए तो उनके साथ एक बावाजी, एक नाई, दो महर और पांच लोहाना गए थे मुंबई से जंगबार के लिए माडागासकर स्टीमबर का टिकट रुप्या 35 था उस समय जंगबार से मजंगा का चो पाउंड था लेकिन जब उने फुल भाभी नामक एक सस्ता घरेलू जहाद मिला तो उनोंने 10 रुप्ये में वहां पहुँच गए और 26 दिन उसने जमीन देखी नाजी कालिदास महता को मूल स्थान तक पहुँचने में 31 दिन लगे बीच में वहां जाते वक्त उसने कॉरंटाइन भी रखा गया था आज कल कोरोना के समय में उस वक्त कैसा कानून था क्या क्या देखा जाता था वो हमें यहां मालूम बढ़ता है सन 1905 में जब उन्होंने अफरीका में कमली गाउं में एक स्वतंत्र दुकान खोली तब उनकी पूंजी 240 रूपिय थी लेकिन उन्होंने वट आबरू और साहस्पूर्ण व्योहार करना शुरू कर दिया इसके बाद अफरीका के वनसंसा धनों और कपास का व्यापार बहुत जोखिम से किया अफरीका में बहुत खत्रा था ज्यादा तर लोग कपड़े भी पहनते नहीं थे महिलाओं ने सिर्फ एक केले के पत्ते को अपनी छाती पर लटका लिया करती थी कुछ हिलाकों में आदमी को पकड़ कर मार कर खा जाते थे हिंदी आदमी का मास उसको अच्छा लगता था उस वक्त कुछ लोग पकड़े गए उसने सत्रा आदमी को खा गए थे ऐसी कबूलत दी थी युगांडा में इंफ्लुएंजा के प्रकोब में नांजी कालिदास महता के दो चचेरे भाईयों और पत्नी का मौत हो गया उस वक्त उनका लड़का खीम जी तीन साल का था उसके बाद उन्होंने 32 साल की उम्र में भानवड की 16 बरसी बेटी से रिस्तेदारों और पिता के दबाव में आकर साधी कर ली बाद में नांजी कालिदास महता ने अफ्रीका में दो हजार एकड जमीन 36,000 रूपिये में खरी दी और बड़े व्यवसाई बन गए उस आदमी ने अफ्रीका में कपास और गन्ना लगाया और अपने कारखाना में कच्चे माल का इस्तेमाल किया उन्होंने बड़ा कारोबार जमाया होई में कोटन कंपनी युगांडा सुगर फैक्टरी आफ्रीकन हाइलेंड टी कंपनी केत की प्लांटेशन महराना मील पोर बंदर सिमेंट एंड केमिकल्स इंडस्ट्रीज राणावाव आरिय कन्यागुरु को पोर बंदर और उन्होंने अफ्रीका और हिंदुस्तान में कहीं जगा स्कूल धर्मसाला बावडी और हस्पिटल ये सब बनवाई और उसने दानवीर का नाम कमाया था उसने अपनी अनुभव कथा गुजराती में लिखी उस किताब का नाम था मारी अनुभव कथा नान जी कालिदास महता ने भले ही करोडों रुपिये कमाये लेकिन वह अपनी मात्रु भूमी को कभी नहीं भूला उसे हमेशा अपने मामा के गाउं विसावाडा अपना गाउं गोराना पोरबंदर की याद आती रहती थी इन चार कक्षा तक अध्यन करने वाले व्यक्ती ने अफ्रीका में फ्रेंच और अंग्रेजी और अफ्रीका की स्वाहिली और मालागासी भासाए बोलना और समझना भी शिखा था उन्होंने उस समय लाखो करोडो रुपिय कमाए थे लेकिन उनके पास गर्व जैसा कुछ नहीं था अभीमान कुछ नहीं था और सादा जीवन जीने वाली उनकी दूसरी पत्नी भी ऐसी मिली 1941 में जब उन्होंने अपने बेटे से सादी की थे तो उन्होंने साद्गी और सादी पर केवल 72 रुपिय का खर्च किया था देश विदेश की यात्रा करने का उनको बहुत सौक था जहां भी जाते कुछ नया देखते कुछ नया सीखते आकर व्यापार में उनको लगाते यही नांजी कालिदास महता ने विदेशियों से शिखा सदभाव कौशल सठिक्ता स्वाभीमान बहदूरी नीमित्ता सिष्टाचार सहजिक्ता देश भक्ती आलश्य नहीं वे विदेशी के इन गुणों से बड़े प्रभावित थे उन्होंने मिस्त्र, केरो, रॉम, स्विजरलेंड, डैनमार्क, इंगलेंड, हलेंड, नौर्वे, जर्मनी, पॉलेंड, आधी-आधी ऐसे देशों की दुनिया के प्रसीद स्थानों की यात्रा की थी उन्होंने लंडन पुलिस की जानकारी देने का धैरिया, कौशल, विनम्रता और मुस्कुराने का तरीका पसंद आ गया था नांजी कालिदास महता कहते थे के व्यापार का धंधा मेरे दिमाग के खेल की तरह है किसी भी बड़ी राशी का सौधा करना, किसी भी भयानक जंगल में जाने में मुझे खुशी होती थी तब बाबाप, भायबहन, पत्नी कुछ याद आते नहीं थे जब लौड हौफ मेयर भारत आये तो महराणा नतवर सीह जी ने उन्हें पोरबंदर में गांधी जी का जन्मस्थन दिखाया तो वे बहुत खुश और दुखी हुए लौड हौफ मेयर ने कहा कि आप इस महान व्यक्ति की महानता को महत्व नहीं देते अगर कोई परदेशी होता तो करोडो रुप्य खर्च कर देते उसने आपके देश के लिए क्या किया है, क्या दिया है और आप क्या पेश कर रहे है उसके आपको किम्मत नहीं यह जगह एक सुन्दर चिरंजी उसमारक होना चाहिए इन सब्दों ने नानजी कालिदास महता को छू लिया और बाद में पोर बंदर में किर्ती मंदीर बनाया गया प्वार कालिदास में पोर बंदर में किर्ड़ जिए कर दो लिया दो किर्ड़ी है